सभी को नमस्ते। हम लोग आज फाइनल टर्म का क्लास फाइव का हिंदी डिस्कस करेंगे। सबसे फ़र्स्ट है page number sorry chapter number fifteen मैं कागज़ हूँ। इस चैप्टर के माध्यम से कागज़ के आविष्कार के बारे में बताया गया है और कागज़ ने स्वयं के आविष्कार की पूरी कहानी सुनाई है। वो किस कंट्री में पहले वहाँ स्टार्ट हुआ, फिर उसके रूप चर्चा में किस तरह की और बदलाव की गई। इस चैप्टर को पढ़ने के बाद बच्चों को बहुत सारी नई और अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी जो उनके लिए बहुत ज़रूरी है। इसमें जैसे रेड मार्क किए हुए हैं, ये सारे सब, ये सारे वर्ड जो हैं वो ऑलरेडी हार्ड वर्ड है। यहाँ पर अस्तित्व उन्नति, सैलून, क्वालिटी, लुगदी, जैसे आविष्कार, क्वालिटी निखारने, कोशिश, गर्व। यहाँ देखिए, मिस्र के लोग मुझे बनाने के लिए पेपिरस नामक पौधे का प्रयोग करते हैं। ये एक अलग इन्फॉर्मेशन है। मुझे बनाने के लिए चीड़, देवदार आदि के पेड़ों की लकड़ी का प्रयोग विशेष रूप से किया जाता है। तो इस तरीके से पूरे चैप्टर में ही कुछ ना कुछ एक नया इन्फॉर्मेशन है जो उन लोगों ने पहले कभी भी नहीं पढ़ा है। इस कारण मुझे और पेपिरस के कारण ही इसका नाम पेपर पड़ा। हार्डवर्ड पढ़ने के साथ हिंदी है, इसमें शब्दार्थ आप लोगों को लर्न करने हैं पूरे। तो उसके बाद मौखिक प्रश्न, चैप्टर पढ़ने के बाद संग संग कर बहुविकल्पी प्रश्न, रिक्त स्थानों की पूर्ति, सही गलत, मेल करिए। ये सारी चीज़ें बहुत स्मूथली हो जाएगी और उसके बाद ये टिक आउट करना है। फिर आते हैं हम लोग नेक्स्ट चैप्टर चैप्टर सिक्सटीन। ये वीर होरेसस की कहानी है जो अपने देश की रक्षा के लिए और देशभक्ति के लिए अपनी जान पर खेल कर अपने देश की रक्षा करता है। उसके बारे में ये कहानी है। इसमें भी सेम है, हार्ड वर्ड सारे मार्क करने हैं, उसको लर्न करना है, फिर उसके बाद शब्दार्थ को लर्न करना है। मौखिक बहुविकल्पी प्रश्न, रिक्त स्थान, सही गलत और लॉन्ग क्वेश्चन फिर खुद से टिक करने हैं। फिर आते हैं हम लोग नेक्स्ट चैप्टर, भक्ति की नीति। इसमें कबीर, रहीम, सूरदास सभी के अलग अलग दोहे दिए हुए हैं। तीन तीन दोहे तीनों के दिए हुए हैं। तो सभी में कम से कम जैसे इसमें तीन है, बिगड़ी बात बने नहीं लाख करे किन कोई, रहीमन बिगड़े दूध को माथे न माखन हो। तो ये कंप्लीट अपने आप में एक है, फिर ये एक है, फिर ये एक है, ऐसे करके ये तीन दोहे हैं। तो ये स्टूडेंट को आपको ऐसे मार्किंग करके देना है। तो कबीर, रहीम और सूरदास तीनों के दो दो दोहे मिनिमम लर्न करने हैं। शब्दार्थ, इसके बाद सॉरी, फिर यहाँ मीरा का है, मीरे का, मीरा का भी कोई दो। जो आपके स्टूडेंट को इजी लगे वही कोई भी दो, क्योंकि उसमें ऑप्शन ऑलरेडी रहता है। हिमालय दर्शन, इस पाठ के माध्यम से हिमालय हिमालय कहाँ अवस्थित है, कैसे है, वहाँ की जीवनचर्या कैसी है, जीविकोपार्जन कैसे होता है, ये पूरा इस स्टोरी में, इस कहानी में दर्शाया गया है, जिससे वहाँ के संरक्षण, इतिहास की साक्षी, संस्कृति का प्रतीक, ये सब होने का और उसके उसके ऊँचे संस्कारों और प्रतिरूप का इस पाठ में पूरा विवरण दिया हुआ है। तो ये पूरे चैप्टर को उन लोगों को करना है। फिर आपका शब्दार्थ लर्न करने हैं, मौखिक बहुविकल्पी प्रश्न। फिर आते हैं हम लोग नेक्स्ट चैप्टर, संतुलित भोजन। संतुलित भोजन अभी हम लोग जानते हैं कि बहुत ही ज़्यादा महत्व है। जब से यह कोविड नाइन्टीन का दौर आया है, लोग डाइटिंग के लिए हो या अपने संतुलित भोजन के लिए हो, बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव हो गए हैं। तो इस पाठ के माध्यम से भी है कि किसको कितना सारा दिन में डाइट लेना चाहिए और किसमें क्या मात्रा पाई जाती है। जैसे वसा का हमारे शरीर में एक अलग उपयोग है, कार्बोहाइड्रेट का अलग है, स्टार्च का अलग है, शर्करा का अलग है, विटामिन का अलग है। और सारे विटामिन की शरीर में अलग अलग ज़रूरत होती है और अलग अलग मात्राओं का होना बहुत ज़रूरी है, जैसे vitamin A, B, C, D इत्यादि। इसके भी शब्दार्थ लर्न करने हैं। फिर मौखिक प्रश्न, बहुविकल्पी प्रश्न, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट चैप्टर, घोर पेड़ की छाँव। यह बहुत ही सिंपल एक पोयम है जो कमल सत्यार्थी द्वारा लिखा हुआ है। पेड़ के बारे में, इसको पेड़ की जो फैसिलिटी है उसके बारे में इस कविता के माध्यम से दर्शाया गया है। पूरा पोयम जो है आप लोगों को लर्न करना है और इसके शब्दार्थ लर्न करने हैं। बस लिटरेचर के लिए इतना ही है। अब हम लोग आते हैं language में। language में फर्स्ट विशेषण आप लोगों को पढ़ना है। विशेषण की डेफिनेशन है यहाँ से यहाँ तक, जो सब संज्ञा सर्वनाम शब्दों की विशेषता या गुण बताते हैं विशेषण कहलाते हैं। फिर है संज्ञा शब्द विशेष्य और विशेषण दोनों अलग अलग हैं, इस चार्ट को लर्न करना है। यहाँ पे विशेषण शब्द की कुछ उदाहरण दी गई हैं, इसको अच्छे से याद करना है। विशेष्य किसे कहते हैं? जिन संज्ञा शब्दों की विशेषता बताए हुए विशेष्य कहलाते हैं। तो ये विशेष्य की परिभाषा है और यहाँ पर उसके उदाहरण दिए गए हैं। फिर विशेषण के भेद पढ़ने हैं, उसके चार भेद होते हैं और चारों भेदों को चारों भेदों के नाम, परिभाषा एवं उदाहरण सहित। जैसे पहला है गुणवाचक, तो यहाँ से कहलाते हैं तक यहाँ उदाहरण हो गए, सॉरी परिभाषा हो गई। और गुण, रंग, रूप, आकार, अवस्था, बस ये देने से गुण, रूप, रंग, आकार इनका अलग अलग फिर उदाहरण नहीं देना है। फिर है दूसरा संख्यावाचक, तीसरा है परिमाणवाचक और चौथा है सार्वनामिक वाचक।
नेक्स्ट आते हैं हम लोग क्रिया। शब्द के जिस जिस शब्द के द्वारा किसी कार्य के करने या होने का बोध का पता चलता है, उसे हम लोग क्रिया कहते हैं। तो ये डेफिनेशन है। class फाइव है तो इनको कंप्लीट सेंटेंस बोलना है। जैसे बच्चा दूध पी रहा है, राजू ने फल खाया, राजू को और फल दो, रानी पढ़ रही है, तो ऐसे कंप्लीट सेंटेंस उन लोगों को मिनिमम फाइव एग्ज़ाम्पल लर्न करने हैं। फिर क्रिया के भेद जैसे हैं, दो भेद, सकर्मक और अकर्मक। तो सकर्मक और अकर्मक की परिभाषा और उदाहरण सहित, जैसे मोहिनी रोती है, इसमें भूमि दूध पी रही है, तो कर्ता और कर्म क्रिया सभी को दर्शाना है। फिर आते हैं हम लोग नेक्स्ट विलोम शब्द। विलोम शब्द में ये थर्ड चार्ट जो है, स्वर्ग से लेकर उतार तक, ये पूरे लर्न करने हैं उन लोग को। फिर आता है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, नंबर फोर्टीन, जो सब कुछ जानता हो सर्वज्ञ से। नंबर फिफ्टी फोर, जिस जानवर को पाला जाए पालतू, वहाँ तक लर्न करने हैं। फिर नेक्स्ट हम लोग आते हैं मुहावरों में। नंबर इलेवन, हवा से बातें करना, बहुत तेज़ भागना। तो इसमें जो वाक्य बनाया हुआ वो आप दूसरा कर सकते हैं, पर अर्थ आपको यही एक्यूरेट लिखना पड़ता है। एटीन, मेहनत करना तक। अन्य मुहावरों में नंबर सिक्सटीन, दौड़ धूप करना से लेकर हिम्मत ना हारना तक। यहाँ नीचे दिए गए मुहावरों के सही अर्थ में ये एक्सरसाइज है जो आप लोगों को बुक में ही करना है। जैसे जी खट्टा होना तो मन खराब होना, तो इसको ऐसे मैच करना है। फिर हम लोग आते हैं निबंध लेखन में। व्यायाम का महत्व और परिश्रम सफलता की कुंजी है, इन दोनों निबंधों को पढ़ना है और ऐसा पढ़ना है कि आप लोग इसके ऊपर मिनिमम 150 वर्ड्स खुद लिख सकें, क्योंकि ये दोनों निबंध ही है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस तरीके से आप लोग थर्ड टर्म के लिए यानी एनुअल टर्म के लिए प्रिपरेशन करेंगे तो हिंदी में आप लोग अच्छे मार्क्स जो है वो अचीव कर पाएंगे। आप सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे तभी आपको पर्टिकुलर क्लास की लेटेस्ट वीडियो मिलती रहेंगी और आप लोग प्रिपेयर प्रिपरेशन कर पाओगे। इस वीडियो को शेयर लाइक करना ना भूलें। Thank you so much.